आज हम बनाएंगे मूली के कोमल पत्तों की सबजी और मूली की भी बनाएंगे मूली हुई थी तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी सबजी बना ली जाए और मैं खेट से उखार लाई फिर उसके बाद मैंने इसको दोलिया है दो तिन पानी ताकि मिट्टी सारी निकल जाए फिर इसको ना मैंने काट दिया था मूली अलग कर दी पत्ते अलग कर दी और जो बीच का हिस्सा होता है उसे निकाल दिया क्योंकि उसमें भी कभी कभी मिट्टी होते कुछ कंड रह जाते हैं और इस तरह से मैंने इसे बारीक बारीक काता और इसे बारीक कातेंगे ना तो तभी इसका टेस्ट आएगा और इसको मैंने अलट पलट के फिर से काट लिया था और मूली को हलका सा छिल लिया था क्योंकि नरम है तो थोड़ा सा छिलना जरूरी है तो चलने के बाद मैं ँषी ने काट लिया, गौल काटें, चौकोर काटें, जैसी आपकी मर्जी हो वैसा काट लीजिये, और डालेंगे सर्सों का तिरशों का तेजวกर, नीसे हुई बाद हम डालेंगे सब्जी के रिलाके, इसमें डाल देंगे मसाले तो हरी सब्जी है तो मसाले कम ही जाएंगे हलदी, नमक, मेर्च, परी मेर्च नी डालेंगे कि इसमेर्च हमने डाल रखी है और धनिया डाल देंगे बखे गया और उसके बाद इसको अलर्ट पलस के रखतर लगा के पकने के लिए रख देंगे और बहुत जल्दी पलग जाती है फिर पकने के बाद इसको ना थोड़ा सा निकाल के देखे इस तेसे खोड़ा समेश करेंगे तो बहुत अच्छास का तेसा आता है और बनाईएगा और बताईएगा कैसी बनी थी तैयार है आप लोगों के लिए समझी